तो Daud ने लोकल आदमी कम लिए, बम्बई के बाहर से आदमी इकट्ठे करने शुरू किए। तो Daud का जवाब था कि मैं पहल कभी नहीं करता हूँ। चौबीस के चौबीस लोगों के पास हथियार। तो वीरेंद्र राय ने यूपी से बदमाशों की पूरी टीम हथियार लेके बम्बई में लेके आया और वो ए के फोर्टी सेवन जो थी वो उस समय छोटा राजन ने इस्तेमाल की थी हॉस्पिटल के अंदर पुलिस स्टेशन, ये पहली बार सुना होगा आपने। तो उसी तरह इसकी प्लानिंग भी Daud ने इस तरीके से की कि उसके बहुत देर बाद। तो दोस्तों एक बार फिर आप सबका Baljeet parmar 4 u मेरी यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। आ, पिछले एपिसोड में हमने शुरू शुरुआत की थी उन बातों से जिनको लेके JJ shootout जैसे एक, एक बहुत बड़े सनसनीखेज अंडरवर्ल्ड के कारनामे को अंजाम दिया गया। तो आज बात करेंगे कि उसकी तैयारी कैसे हुई। एक हॉस्पिटल बहुत बड़ा, और मज़े की बात है कि वो हॉस्पिटल जो है वो Daud के घर से वॉकिंग डिस्टेंस पे है और उसके थोड़ी दूर एक डेढ़ मील की दूर जो है वो एरिया Arun gowli का ख़ास एरिया है। उस हॉस्पिटल के एक तरफ हाजी मस्तान जो बहुत बड़े स्मगलर हिंदुस्तान के रहे उनका ऑफिस है रोड क्रॉस करके। दूसरी तरफ जाएं तो डेढ़ सौ दो सौ गज़ की दूरी पे करीम लाला जो अंडरवर्ल्ड के सबसे बड़े डॉन रहे, मुंबई के 40 साल उन्होंने अंडरवर्ल्ड पे हुकूमत की, उनका ऑफिस और घर। और एक तरफ डोंगरी पुलिस स्टेशन, दूसरी तरफ रोड के दूसरी तरफ नागपाड़ा पुलिस स्टेशन, और वहाँ से सौ गज़ की दूरी पे पुलिस का बहुत बड़ा ऑफिस जो एडिशनल कमिश्नर का रीजनल ऑफिस हुआ करता था, वो एक ट्रा, पुलिस ट्रैफिक की पोस्ट थी, उसके साथ में पुलिस का ऑफिस। तो एक एक ऐसा एरिया जिसके चारों तरफ घनी आबादी, पुलिस के पुलिस स्टेशन, पुलिस के ऑफिसेस और बहुत आवाजाही वाली रोड मोहम्मद अली रोड और दो दो पुलिस स्टेशन नज़दीक, उस एरिया में इतना बड़ा ऑपरेशन करना कितना मुश्किल होगा ये आप अंदाज़ा लगाइए। अब उसकी तैयारी करने के लिए अगर लोकल लोग वहाँ से Daud लेता तो कहीं ना कहीं वो पूरी प्लानिंग लीक आउट होने के चांसेस ज़्यादा बन जाते थे। तो Daud ने लोकल आदमी कम लिए, बम्बई के बाहर से आदमी इकट्ठे करने शुरू किए। एक एक के करके आदमी उत्तर प्रदेश से, मुंबई के बाहर के इलाकों से, आ, कुछ लोग आ, लोकल। और जब इतनी बड़ी आपको प्लानिंग करनी है तो आपको उतनी गाड़ियों का इंतज़ाम करना पड़ता है जो जो हमलावरों को लेके आएंगी। और मैंने एक बात आपको कही थी पिछले एपिसोड में कि 24 तारीख याद रखना। वो 24 तारीख का जो एक आंकड़ा है, दो चार का, 24 का, वो Daud के दिमाग में घूम रहा था। वो दिन था जिस दिन Daud के बहनोई को उसके घर के बाहर मारा गया। Daud ने एक Daud का एक एक उसका काम करने का तरीका है। मैंने पूछा भी था एक इंटरव्यू में कि आप जब गैंगवार में जब किस्से देखे तो आपने बहुत बुरी तरह से अपने कामों को अंजाम दिया है। हथियारों का इस्तेमाल हो, क्रिमिनल्स की नफरी हो, गिनती हो या काम करने का तरीका। तो Daud का जवाब था कि मैं पहल कभी नहीं करता हूँ, मैंने पहले कभी किसी को नहीं मारा और मैं जवाब देता हूँ, और जवाब फिर इस तरह से देता हूँ कि उसके बाद मेरे ऊपर अटैक करने की हिम्मत करने से मेरा दुश्मन हज़ार बार सोचे। तो उसी तरह इसकी प्लानिंग भी Daud ने इस तरीके से की कि उसके बहुत देर बाद तक किसी की हिम्मत नहीं हुई Daud गैंग की तरफ देखने की, या Daud के परिवार के किसी आदमी को या औरत को हाथ लगाने की। अब 24 तारीख को किस्सा हुआ था। Daud ने 24 लोगों की एक टीम बनाई अपने भाई के हथियारों को हॉस्पिटल में मारने की तैयारी की। 24 लोग इकट्ठे किए गए हिंदुस्तान के अलहदा अलहदा इलाकों से। 24 के 24 लोगों के पास हथियार, उनकी तीन तीन चार चार लोगों की टीम बनाई गई। एक टीम को कहाँ रखा गया, दूसरी टीम को दूसरी जगह रखा गया। एक टीम jj hospital के बिल्कुल साथ में लगती एक मुस्लिम मोहल्ला था जो आ, उसमें आ, एक फिरोज़ टकला करके एक आदमी था जो बाद में बॉम्ब ब्लास्ट में भी उसकी इन्वॉल्वमेंट रही, उसके घर पे उनको रखा गया। दूसरी टीम थी वो नागपाड़ा के गेस्ट हाउस में रखी गई। और जो बाहर से लोग आए थे यूपी से, जिनको बम्बई की गलियां नहीं पता, बम्बई के रास्ते नहीं पता, उनको वहाँ से काफ़ी मील दूर सबर्ब में जाके एयरपोर्ट के पास एक इलाका है सांता क्रूज, वहाँ पे उनको एक BSCS के सरकारी गेस्ट हाउस में रखा गया। और वो सरकारी गेस्ट हाउस था, वो BSCS जो है बम्बई में बिजली सप्लाई करने वाली कंपनी हुआ करती थी, और वही कंपनी एक ज़माने में दिल्ली में भी बिजली सप्लाई करती है, आज भी करती है, जिसको आ, आ, हमारे दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अक्सर गालियाँ निकालते रहते हैं कि ये कंपनी को लूटती है। अब तो रिलायंस ने टेक ओवर कर ली, बाद में वही कंपनी। और आ, उस BSES का जो एक बहुत मॉडर्न पॉश गेस्ट हाउस बना हुआ था अंदर, वो पूरी की पूरी कंपनी और गेस्ट हाउस बाद में रिलायंस ने टेक ओवर किया। रिलायंस के बाद आज के दिन में वो अडानी ने टेक ओवर किया हुआ है। तो ये उस बी एस एस की गेस्ट हाउस की कहानी है। तो एक राय मिनिस्टर हुआ करते थे दिल्ली में, वो उनके पास शायद उस ज़माने में कोई, कोई बिजली पानी का महकमा होगा। उनका एक रिश्तेदार था वीरेंद्र राय, वो उत्तर प्रदेश पुलिस में सब इंस्पेक्टर हुआ करता था। जब उसका ये खास रिश्तेदार दिल्ली में सेंटर की सरकार में मंत्री बन गया तो उसने अपनी नौकरी पुलिस से रिज़ाइन करके वो राय का पर्सनल बॉडीगार्ड मंत्री जी का बन गया, बॉडीगार्ड कम पीए, उनका खास आदमी। वीरेंद्र राय था, वो डी कंपनी के टच में था। और जब Daud को अपने बहनोई के खून का बदला लेने के लिए कुछ खतरनाक और पहुंच वाले बंदों की ज़रूरत पड़ी तो पहला बंदा जो डी कंपनी के दिमाग में आया वो वीरेंद्र राय था। तो वीरेंद्र राय ने यूपी से बदमाशों की पूरी टीम हथियार लेके मुंबई में लेके आया और उनको अपने मंत्री रिश्तेदार के थ्रू सरकारी गेस्ट हाउस में रखा ताकि किसी को शक नहीं हो कि ये बंदे कौन हैं। और रजिस्टर में एंट्री दिखाई गई कि मंत्री जी के मेहमान हैं और मुंबई घूमने आए हैं। और उनके पास जो ख़तरनाक हथियार जिनमें ए के फोर्टी सेवन भी शामिल थी वो सरकारी गेस्ट हाउस में रखी गई। तो ये ये कोई पहला मौका नहीं था कि मुंबई में किसी क्राइम में ए के फोर्टी सेवन इस्तेमाल की हुई हो। इसके पहले उन्नीस सौ अठासी में, दो साल पहले, चार साल पहले, उसमें बानवे के एटी एट में Ashok Joshi murder murder case में, सॉरी, अशोक जोशी के मर्डर केस में पहली बार मुंबई में ए के फोर्टी सेवन इस्तेमाल की गई थी। और वो ए के फोर्टी सेवन जो थी वो उस समय छोटा राजन ने इस्तेमाल की थी, जब छोटा राजन Daud के साथ था। और कहा यह जाता है कि वो ए के फोर्टी सेवन भी यूपी से आई थी और वो अशोक जोशी का काम करने के बाद हथियार जो वापस दिए गए यूपी के क्रिमिनल्स को, वही हथियार फिर वापस मंगवाए गए और वो मुहैया करवाए गए वीरेंद्र राय के थ्रू। ये कहाँ तक सच है नहीं है, पुलिस वालों ने इनका खुलासा आज तक नहीं किया वो हथियार कहाँ से आए, कौन लेके आया और उसके बाद कहाँ गए हथियार, ये भी कोई आज तक पता नहीं लगा। खैर, तो उसके बाद एक तीसरा ग्रुप, चौथा ग्रुप, एक डोंगरी में रखा गया ग्रुप, एक नागपाड़ा में, एक ये B S C guest house में, और एक चौथा ग्रुप मुंबई के बाहर बाहर एक निज़ामुद्दीन भिवंडी एक म्यूनसिपल परिषद, एक ज़िला परिषद बनी हुई थी। उसके जो प्रेसिडेंट थे उस परिषद के, वो सूर्य राव जी थे, महाराष्ट्रियन। और सूर्य राव को बीइंग प्रेसिडेंट ऑफ that ज़िला परिषद, उनको एक बड़ी गाड़ी मिली हुई थी, एम्बेसडर गाड़ी थी, शायद कोई और बड़ी गाड़ी थी, उसमें भी बत्तियाँ बत्तियाँ लगी और बहुत बड़ा बोर्ड आगे लाल रंग का लगा हुआ था, अध्यक्ष जिला परिषद निज़ामुद्दीन भिवंडी नगर परिषद ऐसा करके। उनको उस सरकारी गाड़ी में वहाँ से हमले वाले दिन वहाँ से लाया गया, भिवंडी से। तो इतना बड़ी तैयारी की गई और इस तैयारी को लगे तकरीबन आप अंदाज़ा लगा लो 24 जुलाई को उन्नीस सौ बानवे को Daud के बहनोई को मारा जाता है और 16 सितंबर को JJ Hospital पे हमला किया जाता है। और ये 24 के 24 बंदे अलग अलग जगहों से ला के हॉस्पिटल के अंदर तक पहुंचाए गए और उनको पहुंचाने के लिए और लोगों की टीम होगी जो उनको लेके गए कि ये रास्ते से अंदर जाना है। JJ Hospital जो है अपने आप में एक छोटे शहर जितना एरिया है, बहुत बड़ा हॉस्पिटल है, मतलब हज़ारों लोग वहाँ पे रोज़ जाते हैं। वहाँ पे मेडिकल कॉलेज भी है, उसके अंदर मॉर्चरी है, कॉरोनर कोर्ट है। आजकल तो पुलिस स्टेशन भी उस इंसिडेंट के बाद वहाँ पे पुलिस स्टेशन भी खोल दिया गया, हॉस्पिटल के अंदर पुलिस स्टेशन, ये पहली बार सुना होगा आपने। तो इतनी बड़ी प्लानिंग के साथ जब आप कहीं जाते हो तो वो एक एक चीज़ की जो एक जो तहकीकात जो करनी पड़ती है वो पहले से करके रखी गई थी। और जैसे पहले फ्लोर पे जाने के लिए जो सीढ़ी है, जो पौड़ी जिसको हम बोलते हैं, उसके वहाँ पे एक जंगले वाला गेट लगा हुआ है, डबल जंगला लगा हुआ है, जिसमें आप आपका पूरा हाथ भी अंदर नहीं जा सकता। ऐसा जंगला है कि आप किसी कैदी को या किसी को हथियार नहीं दे सको, किसी को कुछ और चीज़ जो नहीं चाहिए वो दे सको। वहाँ दो गनमैन बैठे हैं नीचे पुलिस वाले वेपन्स लेके। वो आपका अगर आपके पास कोर्ट का ऑर्डर है अपने आ, किसी रिश्तेदार को मिलने का, तो वो आपको नीचे से फ्रिस्किंग करके आपकी तलाशी लेके आपका माल मुद्दा जमा करके आपको ऊपर लेके जाते हैं फर्स्ट फ्लोर पे सीढ़ी से। और वहाँ पे फर्स्ट फ्लोर पे जो लंबा वार्ड है उसके बाहर भी उसी किस्म का गेट है, डबल गेट, एक अंदर गेट एक बाहर गेट। और अंदर जितने कैदी हैं वो सबको जहाँ तो उनके हाथ में हथकड़ी लगा के बेड के साथ बांधा हुआ है, जहाँ उनके पाँव में हथकड़ी लगा, बेड़ी लगा के उसको बेड के साथ बांधा हुआ है, वो भाग नहीं सके। चार ऑफिसर ऊपर पुलिस वाले ऊपर उस गेट पे बैठते थे और ले दे के हर मूवमेंट पे वहाँ पे कोई बारह से चौदह पुलिस वाले मौजूद रहते थे उस वार्ड के बाहर, क्योंकि वार्ड भी बड़ा था और डिपेंडिंग ऑन किस किस्म के क्रिमिनल उस वार्ड में एडमिटेड हैं उनको लेके जो सुरक्षा है वो और भी बढ़ाई कम की जाती थी। अब ये तो बहुत सेंसेशनल केस था, इसके लिए स्पेशल जो पुलिस वाले हथियारबंद रखे गए थे वो बंदूक लेके खड़े रहते थे हमेशा इनके पास, और इसलिए वो जो इतने हथियार दे के भेजे गए थे कि इतनी अंधाधुंध गोलियां चलाना कि सामने आने की किसी की हिम्मत नहीं हो, इसके पहले कि वो लोग रिटेलिएट करें आपने उनको मार देना है, भले कोई भी सामने आए देखना नहीं।
और ऐसे ही हुआ। जब आ, आ, जो 24 में लोगों में से जो मेन शूटर थे, जिनके पास ए के फोर्टी सेवन थी, माउज़र थे, सोफिस्टिकेटेड ऑटोमेटिक वेपन थी, उनमें ब्रजेश सिंह बहुत खतरनाक क्रिमिनल था, बच्ची सिंह और सुभाष सिंह ठाकुर। सुभाष सिंह ठाकुर का किस्सा मैं आपको बाद में एक और आ, किसी सिलसिले में भी सुनाऊंगा। सुभाष सिंह ठाकुर बम्बई के अंडरवर्ल्ड का जो टॉप के टेन, जो दस शार्प शूटर गिने जाते थे, उनमें सुभाष सिंह ठाकुर जो है वो एक गिना जाता था। दूसरा सौतिया, मंगेकर, तीसरे, चौथे, वो लंबी चौड़ी लिस्ट है, वो दस शूटर की बात फिर कभी करेंगे। तो सबसे ख़तरनाक डेयरिंग जो शूटर थे उस ज़माने के, उनको हायर किया गया था। आज के दिन में भी सुभाष सिंह ठाकुर जो है वो यूपी की एक जेल में और किसी केस में सज़ा भुगत रहा है, उस केस में भी उसको सज़ा हुई थी। खैर, 500 के करीब गोलियां चली और उसमें ये चारों लोगों को गोलियां लगी, जिनमें से दो मर गए, दो बच गए। जो सुरेश हलदनकर जो मेन आदमी था वो आ, मर गया, एक दूसरा उसका साथी मरा, एक पुलिस वाला मरा, दो नर्स इंजर्ड हुई, चार पुलिस वाले इंजर्ड हुए। और ये अपना देख के क्या अब इनके बचने का किसी का कोई साधन नहीं है। इसके पहले के डोंगरी पुलिस स्टेशन जो वहाँ से दो फरलांग की दूरी पे था, या नागपाड़ा पुलिस स्टेशन जो वहाँ से दो फरलांग की दूरी पे है, इसके पहले कि वहाँ की पुलिस फोर्स आके उस एरिए को घेरा डाल सकती, उसके पहले पहले चौबीस के चौबीस लोग फरार भी हो गए। और वहाँ से उनको कैसे कैसे बाहर ले जाके निकाला गया, कितनी गाड़ियाँ अरेंजमेंट की होंगी, एक टैक्सी में चार से ज़्यादा लोग बैठ नहीं सकते, एक गाड़ी में पाँच से ज़्यादा लोग बैठ नहीं सकते। उनको फिर उसी तरह जैसे लाया गया था उसी तरह वापस उनको उनकी सेफ जगह पे भेजा गया और वो अपना काम करके वो आदमी गए। और जिस आदमी ने Daud के बहनोई को गोली मारी थी हलदनकर ने, उसको सबसे ज़्यादा गोलियां लगी हुई और उसको ख़त्म करके जो लोग गए। ये jj hospital का सबसे बड़ा जो कांड था उसको इस तरह अंजाम दिया गया। और उसमें जब उसका केस टाडा के पीछे चला तो रोहिणी सैलियन जो थी सरकारी वकील, उसने ये केस बहुत तरीके से लड़ा और तकरीबन आठ लोगों को सज़ा हुई, जिनमें सुभाष सिंह ठाकुर, ब्रजेश सिंह और बच्ची सिंह, इनको एक क्रिका पट्टी करके एक आदमी था जो सरकारी गवाह बना, तो इन सबको सज़ा हुई। और मज़ेदार बात है कि वो पुलिस वाला एक जो बच गया था, उसने जिसने सबको देखा था कि मैंने जो गोलियां चला रहे थे आगे वाले तीन चार आदमी, वो आदमी अपनी गवाही से मुकर गया कि मैं किसी को पहचानता ही नहीं।
और उसके ऊपर कोर्ट ने स्ट्रिक्चर पास किए थे कि ये पुलिस वाला जो है ये पैसे लेके गैंग के साथ मिल के आए, इसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। वो अपने आप में एक लंबा किस्सा है, वो फिर कभी आपको सुनाएंगे। आज इस किस्से को यहीं ख़त्म करते हैं कि कैसे JJ hospital shootout plan किया गया, एग्जीक्यूट किया गया और कैसे लोगों को सेफ वहाँ से हथियारों के साथ बाहर निकाला गया। आज तक के लिए इतना ही काफ़ी। अगले दिन कुछ नया किस्सा कहानी लेके फिर आएंगे। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।